डेवन कॉनवे तो देखिए पहले इंजर्ड हो गए थे, करेक्ट है। मथीशा पथिराना भी इंजर्ड हुए, उनकी भी शुरू में अवेलेबिलिटी पे सवाल है। मुस्तफिजुर रहमान का भी कुछ पता नहीं है, और वो इस वजह से क्योंकि अभी जब मैच खेल रहे थे वो तो उनको स्ट्रेचर पे लेकर जाना पड़ा। वो कह रहे हैं डिहाइड्रेशन, पर is there more to it, nobody actually knows. तो ये एक और ब्लो है चेन्नई सुपर किंग्स के चांसेस को। और really will they not be okay, क्योंकि शार्दुल भी हैं, तुषार देशपांडे भी हैं, दीपक चाहर भी हैं। I mean they have plenty of विकल्प जैसे उनके पास रहते हैं, और uh, उसकी भी बात करेंगे बात। लेकिन आज मैं करने वाला हूं चेन्नई सुपर किंग्स से सीधा Punjab Kings की तरफ चलेंगे। चेन्नई के जो सुपर किंग्स हैं वो तो किंग्स की तरह खेलते भी हैं, जीतते भी हैं, पर पंजाब के क्या हाल है मेरे यार। क्या इस साल ये कुछ अलग कर पाएंगे, कोई नई कहानी लिख पाएंगे? Probo प्रेजेंट्स चोपड़ा जी की Cricket Chaupaal in association with My Eleven Circle में आप सभी का हाथ जोड़ के स्वागत है। और आज आपके दिमाग का कैसे आपको इस्तेमाल करना है वो भी बताऊंगा, कैसे आप बहुत सारे इनाम जीत सकते हैं करोड़ रुपए तक, वो भी बताऊंगा, सब कुछ बताऊंगा। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा प्राइमर कर लेते हैं कि भैया पंजाब टीम कैसी है। Now interestingly ना, Punjab Kings के अगर प्ले ऑफ रिकॉर्ड को देखें, वर्स्ट अमंग्स ऑल टीम्स है। मतलब this is very sad, पर सच्चाई यही है क्योंकि दो बार, सिर्फ दो बार ये प्ले ऑफ के लिए क्वालिफाई की है सोलह सालों में, सिर्फ दो बार। एक बार फाइनल जरूर खेले थे, वो हार गए थे रिमेंबर कोलकाता से, पर they have qualified only twice. ये कैसे हो सकता है? उसके पंद्रह कप्तान रहे हैं इस टीम के, पंद्रह कप्तान सोलह सीजन्स में। अब आप समझ जाइए कि भाई क्यों टीम अच्छा नहीं करती है, कि बदलाव प्रकृति है इनकी, प्रवृत्ति है इनकी, इस वजह से नहीं करती है, या फिर लोग छोड़ के चले जाते हैं क्योंकि अच्छा नहीं करती है। I mean चल क्या रहा है इस फ्रेंचाइज में यार। शॉन मार्श ने पहली ऑरेंज कैप जीती थी इस सीजन की, जो फर्स्ट सीजन में ही जीत ली थी। उसके बाद सिर्फ एक बैटर ने जीती है, वो है केएल राहुल, जिन्होंने इस टीम के लिए खेलते हुए ऑरेंज कैप जीती। और एंड्रू टाई वो एकमात्र ऐसे गेंदबाज है जिन्होंने इस फ्रेंचाइज के लिए पर्पल कैप जीती है। इस साल के स्क्वाड के अंदर उन्होंने कुछ एडिशन जरूर किए हैं। राइली रूसो ने पिछली बार इनको धर्मशाला में खूब पिटाई लगाई थी इनकी, तो इन्होंने उनको अपनी टीम में रख लिया बहुत पैसे खर्च करके, बहुत पैसे खर्च करके एंड में राइली रूसो जो है इस टीम का हिस्सा है। जॉनी बेयरस्टो अवेलेबल है, तो ये अच्छी खबर हो जाती है। बाकी इनके पास सैम करन को इन्होंने रोक के रखा था, तो भाई वो तो वहां पर हैं ही, इसमें कोई डाउट नहीं है। सिकंदर रजा को भी रोका है। क्रिस वोक्स को इन्होंने एडिशन के रूप में रखा है कि भाई एक का खिलाड़ी रखा इन्होंने है। इन्होंने जाने दिया था शाहरुख खान को, लेकिन उनकी जगह कोई लोअर मिडिल ऑर्डर में बहुत तगड़ा बैटर तो नहीं खरीदा है एक, लेकिन बहुत कमाल का एक्विजिशन है वो है हर्षल पटेल का। तो इनकी ग्यारह कैसी दिखती है ये बात कर लेते हैं, फिर मैं जाऊंगा स्वॉस Analysis की तरफ। शिखर धवन, जॉनी बेयरस्टो, प्रभसिमरन सिंह, ये वन टू थ्री की मतलब सूची में आ सकते हैं। अथर्व ताइडे को ये रख सकते हैं कभी इस्तेमाल करने का मन करे तो, वरना प्रभसिमरन सिंह को खिलाना तो आप जरूर चाहेंगे क्योंकि शतक बनाया था भाई ने पिछली बार। तो Prabhsimran Singh, Shikhar Dhawan, Jonny Bairstow, Liam Livingstone खिलाओ जरूर, पर अगर गंदा शॉट मार के आउट हो तो फिर डांट डपट भी लगाओ जरूर। मुझे ऐसा लगता है जैसे लास्ट टाइम उन्होंने एंड में मारे थे। Jitesh Sharma, Sam Curran, I mean खिलाओगे भैया, साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए हैं।
शशांक सिंह इन्होंने लिया एक्चुअली हैदराबाद के लिए, वो ठीक ठाक दो चार पानियां खेल के गए थे, तो शशांक सिंह इस टीम का हिस्सा है। Harshal Patel, Kagiso Rabada, Rahul Chahar, Arshdeep Singh is what I am thinking. अब हरप्रीत बरार, अथर्व ताइडे, अब किसी का भी ये इस्तेमाल कर सकते हैं as a an impact player. Nathan Ellis के रूप में एक और फास्ट बॉलिंग विकल्प मौजूद है, क्रिस वोक्स के रूप में एक और ऑलराउंडर मौजूद है। तो इस तरीके की कुछ टीम मुझे नजर आ रही है। ऐसी सी ग्यारह लग रही है, क्या लग रही है आपको? ऐसी होगी ना? अब ऐसी होगी या कैसी होगी, लेकिन मेरे जहन में कुछ सवाल है जो हमारा स्पॉन्सर है उनका बता देता हूँ आपको। क्या ये क्वालिफाई करेंगे प्लेऑफ्स के लिए? मुझे लग रहा है इस बार भी नहीं करेंगे। They might just come close, पर फिर वो शॉर्ट रह जाते हैं हमेशा की तरह, वो हो सकता है। शिखर धवन क्या 550 से ऊपर रन बनाएंगे? मुझे लगता है बनाएंगे, क्योंकि कुछ और Cricket ज़्यादा खेल ही नहीं रहे हैं, तो उनके लिए तो यही मौका है सिर्फ। एंड शिखर धवन बहुत डेडिकेटेड खिलाड़ी है। क्या कगिसो रबाडा 20 से ऊपर विकेट लेंगे? जहाँ ये गेंदबाजी करते हैं वहाँ तो ले लेनी चाहिए। अगर ये चौदह मैच पूरे खेलेंगे तो बीस विकेट तो ज़रूर लेंगे, ऐसा मुझे लगता है। अपनी ओपिनियन मैं आपके साथ यहाँ शेयर कर रहा हूँ, लेकिन कहाँ करता हूँ मालूम है ना आपको? Probo पे करता हूँ। ओपिनियन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, अपनी मतलब की कैटेगरी आप चुन सकते हो। आसान से आसान सवालों का जवाब येस और नो में देना होता है और जीते हुए पैसों को अनलिमिटेड आप विड्रॉ कर सकते हो। Paytm, Google Pay, UPI, I mean you get the drift right. हमेशा play sensibly, invest wisely. Description में link up to rupees twenty five. अभी तक नहीं लिया तो ले लो मेरे यार, समझ जाओ यहीं पर है। Probo करो, ओपिनियन का इस्तेमाल करो। अब जरा स्वॉस Analysis की तरफ चलते हैं। इस टीम की स्ट्रेंथ क्या है? Okay, let's think about the strength की। और पेस बॉलिंग यूनिट ये एक्चुअली ठीक ठाक है इनका, क्योंकि इनके पास बहुत सारे विकल्प हैं। अर्शदीप के रूप में एक अच्छा भारतीय तेज गेंदबाज, हर्षल पटेल जो ये दोनों में एक्चुअली आपको मिल जाते हैं, डेथ गेंदबाज भी और अर्शदीप के रूप में एक नई गेंद का गेंदबाज भी। कगिसो रबाडा, एलिस और और सैम करन के रूप में आपको तीन और गेंदबाज मिल जाते हैं, जिसमें of course and you have got Chris Woakes. तो फास्ट बॉलिंग के तो अच्छे खासे विकल्प आपके पास मौजूद हैं, तो इसको स्ट्रेंथ में डाल दो भाई। इस टीम की फास्ट बॉलिंग अच्छी है, इसको हम स्ट्रेंथ में डाल देते हैं। अब फास्ट बॉलिंग का इस्तेमाल कैसे करेंगे, ये एक सवाल रहता है, क्योंकि लास्ट टाइम अर्श का एक ओवर बचा था, इन्होंने हरप्रीत बरार को करा दिया था। सामने चल रहे थे राइली रूसो, बीस ओवर की कर रहा हूँ बात, धर्मशाला का मैदान, बहुत दूर वो गेंदे, वैली में गेंदे मार दी थी आखिरी ओवर में, and you are wondering what really happened. So fast bowling इनकी ठीक है लगाओ भाई, इनके पास फास्ट बॉलिंग अच्छी है, इनको मैं स्ट्रेंथ में फास्ट बॉलिंग को वहां पे जोड़ रहा हूं। प्लेंटी ऑफ ऑलराउंडर्स, एक और ठीक आप लगा सकते हैं। लियम लिविंगस्टन भी बॉलिंग करते हैं, सैम करन भी बॉलिंग बैटिंग करते हैं, सिकंदर रजा बॉलिंग बैटिंग करते हैं। इनके पास विकल्प हैं मौजूद यार। आपके पास ऑलराउंडर्स, क्रिस वोक्स अगर खिलाना चाहें तो वो ऑलराउंडर, ऋषि धवन इनके पास ऑलराउंडर है, शशांक सिंह इनके पास ऑलराउंडर है। I mean they have got plenty of allrounding allrounder options, तो उसको भी ऑलराउंड को भी आप, मैं कहूँगा कि स्ट्रेंथ में ही डाल दो। एक और चीज़ मुझे अच्छी लगती है, I mean in their own right you have match winners. Shikhar Dhawan is a match winner जिस दिन अच्छा खेलते हैं, Liam Livingstone is a match winner जिस दिन तगड़ा खेलते हैं, Jonny Bairstow can change the game on his own, वो भी एक मैच विनर है जब अच्छा खेलते हैं। सिकंदर रजा, दोनों चीजें करके वो मैच जिताते हैं। Sam Curran, I mean individual level पर अर्शदीप सिंह चार विकेट किस दिन निकाल दें तो, so they've got plenty of individual match winners. ये वाली भी स्ट्रेंथ मैं डाल रहा हूँ, ये लो एक और स्ट्रेंथ हो गई इस टीम की।
तो 11 हो गई, स्ट्रेंथ हो गई, वीकनेस की बात मैं अभी कर लेता हूँ, या करने से पहले आपको एक और चीज़ बता देता हूँ, ये सुन लो ज़रा ध्यान से। चलिए अब ज़रा बात करते हैं, आपको बताता हूँ मैं कैसे आप जीत सकते हैं एक करोड़ रुपए। भाई 22 मार्च पहला मैच चेन्नई वर्सेस बैंगलोर, एक तरफ कोहली, सामने होंगे महेंद्र सिंह धोनी। पर आपकी टीम अच्छी बननी चाहिए और कहाँ बननी चाहिए, बनाइए माई इलेवन सर्कल पे, क्योंकि जो मिनिमम जो प्राइस है हमारे मेगा कॉन्टेस्ट का, दैट्स वन करोड़ रुपीज़। एक करोड़ से तो शुरुआत है, तो सोचो कितनी बड़ी बात है। और 22 मार्च के लिए तो इनफैक्ट जो टॉप हमारे 10 विनर्स होंगे उन सबको मिलेगी एक महिंद्रा थार भी, और ये हम करने वाले हैं इनफैक्ट पहले पांच मैचेस में, तो 22 को भी, 23 को भी और 24 को भी, पहले पांच मुकाबले top 10 winners will get Mahindra Thar. अब इसके लिए आपको करना सिंपल सी बात है कि नीचे यहाँ मैं लिंक डाल रहा हूँ माई इलेवन सर्कल का, वहाँ पर आप डाउनलोड कीजिए ऐप और मेरे कूपन कोड का इस्तेमाल कीजिए Aakash twenty three to get twenty percent extra on your first deposit. तो वो वाला काम आप कर सकते हैं। उसका पंद्रह सौ रुपये का आपको आ, मतलब कैश बोनस तो आपको मिलता ही मिलता है जब आप मेरे लिंक से जाएंगे। और इस पूरे इंडियन T20 लीग में जो पूरा सीजन रहने वाला है, तो आपको जो फैंटेसी Cricket खेलनी है, माई इलेवन सर्कल में फेवरेट स्पोर्ट्स फैंटेसी ऐप है, आ, उस पर जाके आप टीम बनाइए, मैं भी टीम बनाऊंगा और जीतने का हम दम भरेंगे, क्योंकि ऑनेस्टली बता रहा हूँ, ये तो मैंने आपके साथ थोड़ी बातें शेयर की हैं, there is plenty more that's happening for day one and for more. तो बाईस मार्च को चेन्नई वर्सेज बेंगलुरु, भैया आपने टीम बनानी है only on My Eleven Circle. Download अभी से कर लो, कर लो, कर लो। इस वाले वीडियो में दो स्पॉन्सर्स हैं, तो अभी थोड़े समय तक दो रहेंगे, क्योंकि अभी IPL आ गया है तो थोड़े स्पॉन्सर ज़्यादा मिल जाते हैं हमें भी, और लंबी चौड़ी जो हमारी टीम है उसका ध्यान भी रखना पड़ता है। तीन तीन तो हमारे यूट्यूब पे चैनल है, तीन चार हमारे ब्रॉडकास्ट चैनल हैं, उसके बाद and all of that, you know, हमारी अट्ठारह से बीस लोगों की टीम है, छोटी सी टीम है हमारी, बट बड़ी मेहनती टीम है। अब वीकनेस क्या है? देखिए, वीकनेस जो आपको दिखती है वो अगर आप शिखर धवन को छोड़ दें तो भारतीय बल्लेबाजी तो बहुत ही इनएक्सपीरियंस नजर आती है। नाम अच्छे हैं पर एक्सपीरियंस तो बहुत कम है यार। शिखर धवन के अलावा कोई और दूसरा इंडियन एक्सपीरियंस प्लेयर नजर नहीं आता है। जीतेश को भी क्योंकि वो इंडिया के लिए खेल गए हैं तो हम कहते हैं अच्छा हाँ यार he is a very good player and बड़े एक्सपीरियंस, पर एक्सपीरियंस तो उनको भी नहीं है ज़्यादा। He is also a newish player, बहुत इंप्रेसिव, बहुत पोटेंशियल, पर बैटिंग में, इंडियन बैटिंग में तो बहुत ही अनुभवहीनता नजर आती है, if that is a word, inexperience. बता देना मुझे कमेंट सेक्शन में कि ऐसा शब्द होता है या नहीं होता है। आ, तो वो एक समस्या है। स्पिन डिपार्टमेंट को जब मैं देखता हूँ, फास्ट बॉलिंग में बहुत सारे विकल्प और बहुत सारा वहाँ पे ऑप्शंस, अच्छी ऑप्शंस एक्चुअली उपलब्ध हैं, but what about the spinners my friend? Rahul Chahar का पिछला सीजन अच्छा नहीं रहा था। अब राहुल चाहर के साथ आपको देखते हैं हरप्रीत बरार दिखते हैं आपको, उनके साथ फिर सिकंदर रजा का भी बॉलिंग करते हुए नजर आते हैं, पर बाकी स्पिनर्स हैं कहाँ? बहुत स्पिनर्स नहीं है इस टीम के पास, और स्पिनर्स का ना होना ये एक परेशानी का सबब ज़रूर है, क्योंकि आप जब, हालांकि उन्होंने चेन्नई को जाके चेन्नई में हरा दिया था, I remember that Sikandar Raza ने कमाल किया था, पर जहाँ पे वो स्पिन फ्रेंडली पिचेस पे फंसेंगे तो वहाँ ये फंस सकती है टीम, क्योंकि उतने स्पिनर हैं ही नहीं। और अगर वो स्पिन फ्रेंडली पिचेस पे फंसे तो क्योंकि शिखर के अलावा बाकी ओवरसीज़ बैटर्स पे थोड़ा सा ज़्यादा डिपेंडेंस है तो वो भी फंस जाएंगे। तो स्पिन वाली पिचेस के ऊपर खुद के स्पिनर्स का ना होना ज़्यादा अच्छा, बल्लेबाज भी over dependence on overseas batters, ये दोनों चीज़ें इस टीम के थोड़ा सा विपक्ष में जा सकती हैं। Last but not the least, मुझे तो फिनिशर्स के अंदर भी एक बात रहती है कि आपने जाने तो दिया, सी आपने जाने दिया शाहरुख खान को, वैसे आपने उनका अच्छे से इस्तेमाल नहीं किया था, इससे बेहतर आप कर सकते थे, पर जब आपने उनको जाने दिया तो उसके बाद उनकी जगह किसी को लिया तो नहीं ना। अब वही सैम करन से आप उम्मीद करते हो कि वो फिनिश करेंगे, लियम लिविंगस्टन से आप उम्मीद करते हो फिनिश करेंगे, आप जीतेश शर्मा से उम्मीद लगाते हो फिनिश करेंगे, पर ये सब तो पिछले साल भी थे। अब उसके बाद या सिकंदर रजा और सारे तो खेल नहीं पाएंगे ना, क्योंकि अगर आपने सिकंदर रजा को भी खिला लिया, सैम करन को भी खिला लिया, कगिसो रबाडा को भी खिला लिया, लियम लिविंगस्टन को भी खिला लिया, जॉनी बेयरस्टो को भी खिला लिया, तो कैसे खिला लोगे, नहीं खिला पाओगे। तो फिनिशर भी मुझे थोड़ा सा ना वो डिपार्टमेंट नन्नू सा थोड़ा सा मुझे वीक नजर आ रहा है, ऐसा मुझे लग रहा है। आपको कैसे लग रहा है प्लीज बताइएगा जरूर। देखिए अपॉर्चुनिटीज की मैं बात करूं तो I mean दो तरीके से मैं देख रहा हूं। एक तो अर्शदीप का पिछला सीजन, आधा सीजन बहुत अच्छा था, लेकिन उसके बाद I don't know what happened यार। एक अच्छा गेंदबाज जो नई गेंद से गेंदबाजी कर रहा है, विकेट चटका रहा है, एक्चुअली पर्पल कैप की लिस्ट में नंबर वन पे था जब उन्होंने वो मुंबई के चार विकेट चटकाए थे, रिमेंबर वानखेड़े स्टेडियम में। उसके बाद इन्होंने उसको नई बॉल देनी बंद कर दी और उसके बाद उनको देते चौथा या पांचवा या छठा ओवर शुरुआत में। क्यों कर रहे हो यार? उसके बाद डेथ में ओवर नहीं करा रहे हैं, तो सडनली जो अर्शदीप वहां जा रहा था, फ्लाई कर रहा था, एकदम से क्रैश लैंड हो गया। आ, तो अपॉर्चुनिटी अब इस बार है कि अर्शदीप का अच्छे से इस्तेमाल करो, वो विकेट चटकाएं और T20 वर्ल्ड कप में वैसे उनकी जगह पक्की ही नजर आती है, पर you want to keep doing well, क्योंकि वो अच्छी बात है ना, अगर आप अच्छा करते रहोगे तो फिर आपकी गुड्डी जो है वो हमेशा हवा में उड़ती रहती है। जितेश शर्मा, जैसा हमने बात की थी संजू सैमसन, ध्रुव जुरेल, तो जितेश शर्मा के लिए भी तो वही बात सही है कि आपको T20 टीम में भारत में रखा गया, उसके बाद आप जिस नंबर पे कीपर ने खेलना है आप वहीं पे बैटिंग करते हो। आपको खिलाया भी इसलिए गया था ग्यारह में क्योंकि आपके पास वो वाली गेम है, फिनिशर का रोल आप अदा करते हो। So this is your opportunity my friend. आप यहाँ पे रन बना दीजिए, आपने रन बना दिए तो प्रेशर आपने डाल दिया, you have just thrown your cap in the ring कि भाई मैं तो देखिए पहले भी आपने मेरा इस्तेमाल किया था, करेक्ट किया था और वहाँ पे मैंने ठीक सा प्रदर्शन किया था, अब मैंने बहुत अच्छा IPL खेल लिया है तो अब मुझे आप लेके चलो वेस्ट इंडीज़ और America of course. So Jitesh Sharma के लिए अपॉर्चुनिटी, क्या अपॉर्चुनिटी है। हर्षल पटेल, वो बड़ी अपॉर्चुनिटी उनके लिए भी है क्योंकि I feel he brings a lot of value. और पर्सनली मुझे लगा था गुजरात टाइटंस की वो एक्चुअली लॉस था कि they went पूरा मतलब ऑलमोस्ट तक जा रहे थे, फिर फिर दे जस्ट पुल्ड आउट. बहुत पैसे तो उनके पास, उनको रखना चाहिए था हर्षल पटेल को, उन्होंने नहीं रखा। देयर लॉस, पंजाब गेन। तो वो बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि उनको थोड़ा सा उनके मन में मलाल भी था कि आरसीबी भी शायद उनको रोक लेती, ऐसा उनको लगा था, ऐसा उन्होंने हमें जियो सिनेमा पे बताया था। आ, तो ये एक नई जगह पे जाके एक अच्छा सा पेयरिंग कर लें with Arshdeep towards the end. I mean and Rahul Chahar, थोड़े से आप खो गए हो, दिस इज योर अपॉर्चुनिटी, क्योंकि remember next year is a big auction और बिग ऑक्शन पे ना इस वाले IPL का असर बहुत पड़ने वाला है, तो please grab this opportunity with both hands. Strategy क्या रहेगी? देखिए दो तरीके की स्ट्रैटेजी है इनके पास। फास्ट बॉलिंग अच्छी है तो फास्ट बॉलिंग को विकेट टेकिंग गेंदबाजों के रूप में इस्तेमाल करना, विकल्प के रूप में इस्तेमाल करना is what I am thinking. और ये टीम कोशिश करेगी लगातार पेनिट्रेटिव बॉलिंग, नई गेंद से विकेट चटकाना और फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा मुश्किल ओवर्स करवाना। स्पिन का इनके पास बहुत ज़्यादा विकल्प है नहीं, तो वो हमेशा डिफेंसिव रोल में रहते हैं, बारिंग में भी है राहुल चाहर, बाकी सारे थोड़े डिफेंसिव ऑप्शंस रहते हैं। बैटिंग के अंदर I think जितने ओवरसीज बैटर्स हैं they will go hammer and tongs, मारे जाओ मारे जाओ, चाहे फिर वो बेस्ट हो या लियम लियम लिविंगस्टन हो या फिर सैम करन को कभी ऊपर भेज के कहा जा भैया तुम भी सैम जी ले अपनी ज़िंदगी करण। तो करण कई बार वो अर्जुन वाला काम करते हैं, तो वो स्ट्रैटेजी उस प्रकार की होगी जो भारतीय बल्लेबाज हैं। शिखर धवन से अभी पिछले हमने कुछ टाइम से देखा है कि दैट वो भी थोड़ा कंजर्वेटिव वाली Cricket खेलते हैं, बहुत ताबड़तोड़ नहीं खेलते, he is also the captain. और अगर सामने बेस्ट हैं, लियम लिविंगस्टन है या फिर वो प्रभ सिमरन सिंह आके लप्पे लप्पे मार रहे हैं, तो फिर शिखर को थोड़ा वो वाला रोल अदा करना पड़ सकता है। So that is what I am thinking. Their overseas batters और जीतेश शर्मा गो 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 धम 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 छके छके छके, और fast bowlers wicket wicket wickets, defensive option Indian batters barring Jitesh, barring actually Jitesh क्या वो का हमारे शिखर धवन डिफेंसिव रहेंगे खाली। uh, जो प्रभ सिमरन सिंह है वो भी तो भाई लप्पे मारता है बच्चा, अपने थंग के लप्पे नहीं मारता, अच्छे मारता, खटाखट मारता। और स्पिन डिफेंसिव ऑप्शन, बहुत ज़्यादा अग्रेसिव Cricket वो स्पिन के जरिए नहीं खेलेंगे। I mean it's going to be an interesting season. See आप चाहते ही हैं कि पंजाब अच्छा करें, क्योंकि पंजाब अच्छा करती है ना, पंजाब की एक बात बड़ी अच्छी लगती है, एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट, सारे कैपिटल लेटर्स में है। और जब ये खेलते हैं तो बहुत एंटरटेनिंग ब्रांड ऑफ Cricket खेलते हैं, and that warms your heart कि भाई ये अच्छा करती है टीम तो बड़ी एंटरटेनिंग तरीके से अच्छा करती है। तो I hope कि ये अच्छा करे, पंजाबी आदि गल वखरी कहने का हमें मौका मिले और थोड़े से अपसेट्स ये करे, क्योंकि अच्छा लगेगा। अभी तक आप सिर्फ दो ही बार प्लेऑफ्स में क्वालिफाई करें, एक ही बार आप फाइनल तक पहुंचे, it's not a good story for a franchise जिसका 16 साल का इतिहास है। आज के लिए मेरे पास इतना ही है। Like share subscribe comment notification घंटी। एक हमारा वो जो यूट्यूब का दूसरा चैनल है, do like and check it out, उसमें हमने इंग्लिश की तीन बहुत खूबसूरत सी स्टोरीज रखी हैं। एक हमारा शॉर्ट्स वाला चैनल है, वो भी ज़रा चेकआउट कर सकते हैं। मेरा आईजी को चेक कीजिए। अभी मैंने राशिद का एक बड़ा अच्छा नो लुक शॉट किया है, ओए होए, बड़ा खूबसूरत शॉट है, वो भी ज़रा आप देख लीजिएगा। और Probo का लिंक मैं यहाँ डाल रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, check it out. My eleven circle का लिंक डिस्क्रिप्शन में, चेक it out. आज के लिए अभी के लिए मेरे पास इतना है, और बाकी टीम्स का हम ऑलरेडी Preview सारे कर चुके हैं, uh, सिर्फ दो ही टीम रहती हैं, दिल्ली रहती है, मुंबई रहती है, तो वो हम कल और परसों कर लेंगे। पर आप ज़रा पुराने जो हमारे प्रीव्यूज़ हैं वो ज़रा आप चेकआउट कीजिए इसी चैनल पे, देख लो ज़रा।